ऐसे बहुत सारे दोस्त ऐसे भी हैं, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको जो है डीबीटी के माध्यम से पैसा आता है। डीबीटी कहने का मतलब साफ है दोस्तों कि डायरेक्ट ट्रांसफ़र, जो सरकारी योजना होती है, जो भी सरकारी योजनाएं होती है, उसकी जो पैसा होती है वो डीबीटी के माध्यम से आपके अकाउंट पे डायरेक्ट आती है। कहीं आपका अकाउंट तो है इनएक्टिव तो नहीं है, कहीं आपका अकाउंट डीबीटी के माध्यम से जो पैसा आता है एनपीसीआई के तहत, तो उसमें आपका अकाउंट जो है इनएक्टिव तो नहीं है। इसको कैसे चेक करना है और जो है आप लोगों को कैसे, मान लो बाद इनएक्टिव है तो उसको कैसे आप चेंज करेंगे, पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। तो वीडियो को आप फटाफट से लाइक कर देना। लाइक करने के साथ साथ चैनल पे पहली बार आए हो, चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल करके जरूर से पेश करना। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को बताते हैं कि आपको चेक कैसे करना है। तो चेक करने के दो तरीके एक ही होते हैं। जी हाँ दोस्तों, चेक करने के सिर्फ एक ही तरीके होते हैं, दूसरा तरीका आपको बाद में बताएंगे, फिलहाल बाद में क्या अभी बता देते हैं। दूसरा तरीका दोस्तों आप लोगों को आगे वीडियो में मिलने वाला है। फिलहाल दोस्तों आप लोगों को चेक कैसे करना है, आपका जो पैसा आता है डीबीटी के माध्यम से, कोई बहुत सारे सरकारी योजनाएं होती है, जैसे कि दोस्तों आपको बता दें PM किसान हो गया, पीएम आवास हो गया, बहुत सारे सरकारी योजना है। जैसे हम लोग रोजगार गारंटी में काम करते हैं तो ऐसे बहुत सारे काम होते हैं जो डीबीटी के माध्यम से आपके खाते में पैसे आते हैं। लेकिन आपके खाता मान लो के बाद आपने एग्जाम्पल के तौर पर रोजगार गारंटी में काम किया, एग्जाम्पल के तौर पर, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर आपने रोजगार गारंटी में काम किया और काम करने के बाद आपको जो है आपने तो अकाउंट नंबर दे दिया, आधार कार्ड दे दिया, सब कुछ वहाँ पर दे दिया, लेकिन डीबीटी के माध्यम से आपके अकाउंट पे पैसा ट्रांसफ़र कर दिया गया, लेकिन आपको पता ही नहीं चला, ठीक है, आपको पता ही नहीं चला तो आप कैसे चेक करेंगे कि आपका अकाउंट कौन सा लिंक है, कौन सा जो है एनपीसी के तहत डीबीटी के माध्यम से लिंक है, वो कैसे चेक करेंगे। चलिए पूरी प्रोसेस मोबाइल स्क्रीन लेके बताने वाले हैं, तो वीडियो पे बने रहेगा शुरू से लास्ट तक, तब आपको पूरी समझ आएगा।
सबसे पहले तो आपको जो है अपने मोबाइल के कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों सर्च बार में आपको जो है टाइप करना है U I D A I search करना है। जैसे ही सर्च करेंगे दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से एक जो है ऑप्शन आएगा। यहाँ पर जो है इस प्रकार से एक साइड आएगा। साइड करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से पेज आएगा। तो यहाँ पर सबसे ऊपर ऊपर में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं U I D A I का ऑफिशियल साइट आपको देखने को मिल जाएगा। इसी पे क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही क्लिक कर देंगे दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर U U A I I का क्या मतलब है आप पूछोगे तो यहाँ पर सारा काम है दोस्तों। यहाँ पर आपको बहुत सारा जो है ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर सारा काम यहाँ पर ही करना है। यहाँ पर आपके आधार कार्ड से जो डीबीटी के माध्यम से आपको पैसा आता है यहीं पर आपको शो करने लगेगा। तो यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर बताए दोस्तों आपको करना क्या होगा, क्या कौन सा ऑप्शन है, क्या ऑप्शन है, आप लोग अभी तक नहीं जानते। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो पे आप लास्ट तक जरूर बन रहिएगा, तब आपको पूरी समझ में आएगा। यहाँ पर फिलहाल दोस्तों यहाँ पर आप एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर कौन सा ऑप्शन है, क्या ऑप्शन है, चलिए विस्तार से आप लोगों को बताते हैं। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, तो आपको वीडियो पर लास्ट तक बने रहना रहना है, तब आपको जानकारी मिल पाएगा। तो कैसे आपको चेक करना है, कौन सा अकाउंट नंबर लिंक है, क्या है, ये सारा चीज़ आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो पे बने रहिएगा, तब आपको समझ में आएगा। तो बताएं दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, कौन सा ऑप्शन, चलिए विस्तार से आप लोगों को बता देते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आधार सर्विस करके। यहाँ पर देख सकते हैं आधार सर्विस जो लिखा हुआ है, इसी पे क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से एक जो है पेज फिर से खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन फिर से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे, नीचे आएंगे, नीचे जितना नीचे हो सके उतना नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर check Aadhaar bank link status करके लिखा हुआ है, इसी पे क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही क्लिक कर देंगे दोस्तों आपके सामने फिर से एक पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पर इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों आपको जो है आधार नंबर फिल करना है। कहाँ पर आधार नंबर फिल करना है, यहाँ पर आधार नंबर फिल कर देना है। यहाँ पर आपको आधार नंबर फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो कैप्चा दिख रहा है इसको यहाँ पर फिल कर देना है और जो यहाँ पर सेंड ओटीपी है इसको क्लिक करना है और जो है ओटीपी एंटर करना है। चलिए मैं जो है एक आधार नंबर फिल करता हूँ, उसके बाद सेंड ओटीपी क्लिक करता हूँ। मैंने जो है आधार नंबर फिल कर दिया और जो है कैप्चा भी फिल कर दिया। अब सेंड ओटीपी पे क्लिक करता हूँ। सेंड ओटीपी जैसे मैं क्लिक करता हूँ दोस्तों मेरे मोबाइल जो मोबाइल नंबर लिंक है, जो आधार कार्ड से लिंक है, उस पर जो है एक ओटीपी भेजा गया है। यहाँ पर देख सकते हैं send OTP your register mobile number check your mobile, यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब जो है दोस्तों मुझे ये चेक करना है कि ओटीपी आया है नहीं है। ओटीपी हमारे सामने आ गया निन्यानवे अंठावन सड़सठ। तो इस ओटीपी को यहाँ पर फिल कर देना है। चलिए मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ। यहाँ पर ओटीपी का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, वहाँ पर ओटीपी आपको फिल कर देना है। यहाँ पर ओटीपी का ऑप्शन है, यहाँ पर क्या लिखा था निन्यानवे सड़सठ, ये तो सारा शायद एक बार देख लें, निन्यानवे अंठावन सड़सठ है, अंठावन सड़सठ। ये ओटीपी हमने फिल कर दिया। ओटीपी फिल करने के बाद सबमिट पे क्लिक करते हैं। जैसे सबमिट पे क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा बैंक है वो यहाँ पर लिंक है। कौन सा लिंक है, देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा बैंक जो है यहाँ पर देख सकते हैं, ये हमारा बैंक है। यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, यहाँ पर जो है हमारा लिंक है। और यहाँ पर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर आ, बैंक एक्टिव है या नहीं है। बैंक यहाँ पर एक्टिव है दोस्तों, यहाँ पर बता दें एक्टिव है। और जैसे मान लो यहाँ पर इनएक्टिव दिखाता है तो आपको इनएक्टिव दिखाने के कारण ये है कि दोस्तों आपके बैंक में आपको जो है लेन देन करना स्टार्ट करना चाहिए। या तो दोस्तों इस बैंक को इनएक्टिव बता रहा है यहाँ पर, तो आपको करना क्या है, अपने बैंक में जाना है और जो चेंज करना चाहते हैं तो चेंज भी कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस पर आपको जो है एक्टिव बताता है तो अच्छी बात है। अगर आप यही बैंक, ये बैंक आपको रखना है तो आप जो है रख सकते हैं। इस ये बैंक को आप रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, या चेंज करना चाहते हैं चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं सारा चीज़ आपको मैंने यहाँ पर सारा जानकारी आप लोगों को बता दिया, किस प्रकार से चेक करना है, कैसे चेक करना है, किस प्रकार से चेक किया जाता है, मैंने सारा जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बता दिया। अब चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि आपको चेंज कैसे करना है। मान लो एग्जाम्पल के तौर पर मेरे को इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक को चेंज करना है, जो बैंक है ये बैंक है, इसको चेंज करना है, तो कैसे चेंज करेंगे आगे प्रोसेस आपको बताते हैं।
तो बताएं दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या होगा और जो है क्या करना पड़ेगा। तो आपका जो अकाउंट है, जो इनएक्टिव अकाउंट है, वो चेंज होगा। तो चेंज करने के लिए दोस्तों क्या क्या करना होगा, चेंज करने के लिए दोस्तों आपको जाना होगा अपना बैंक। ऑनलाइन ऐसा कोई भी प्रोसेस नहीं है अभी जो आप चेंज कर सकें। आपके बैंक पे जाना है, आप जो भी बैंक है आपका उस बैंक पे जाना है। बैंक पे जाके दोस्तों आपको एक फॉर्म फिल करना पड़ेगा। उस फॉर्म को जैसे फिल करेंगे दोस्तों, आपके जो एनपीसीआई के तहत जो डीबीटी के माध्यम से जो अकाउंट लिंक होगा वो जो है हट के आप जो भी अकाउंट को लिंक करना चाहते हैं वो लिंक हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं सारी जानकारी आप लोगों को समझ में आ गया और समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर कर देना। अगर मन में भी कोई सवाल हो रहा हो तो नीचे हमें कमेंट करके जरूर बताना। चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहो, सलामत रहो।